नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ fine organics share का टेक्निकल analysis और हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, इस शेयर को ख़रीदने के बेस्ट लेवल्स कौन से रहेंगे और अंत में मैं आपको बताऊंगा कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में हमारे सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों, इस शेयर में अभी दो इम्पॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स है। जो सबसे पहला इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है इस शेयर में वो है 2891 रुपीस का लेवल। दोस्तों, ये वाला लेवल इस शेयर के लिए एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है और अगर यहाँ पर ये शेयर इस सपोर्ट का ब्रेकडाउन दे देता है तो उसके बाद जो अगला सपोर्ट है वो है 2790 रुपीस का लेवल। यहाँ पर आप देख सकते हो पहले भी इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया है। दोस्तों, अगर बात आती है इस शेयर में हमारे रेसिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो ये वाला जो लेवल है मतलब three thousand and ninety nine rupees का लेवल या फिर हम थ्री थाउजेंड एंड हंड्रेड रुपीज़ का लेवल भी बोल सकते हैं। ये लेवल fine organics के लिए एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है क्योंकि इस शेयर ने इसी लेवल पर आप देखो कि मल्टी टाइम रेजिस्टेंस फेस किया है। आज के ट्रेडिंग सेशन में भी इस शेयर में हमें एक अच्छी सी उछाल देखने को मिली थी, पर इस शेयर ने वापस से इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया। तो दोस्तों, एक बार अगर ये शेयर इस लेवल का ब्रेकआउट दे देता है तो उसके बाद इस शेयर में हमें एक शानदार तेज़ी देखने को मिल सकती है। आइए दोस्तों, अब हम देख लेते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अभी मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर को लगा चुका हूँ। अगर बात आती है इस शेयर में हमारे एम ए सी डी की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों एम ए सी डी में अभी हमें एक बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिला है और जो आर एस आई है वो भी अभी धीरे धीरे करके रिकवर कर रहा है और आर एस आई अभी 58 आ गया है। तो हम कह सकते हैं कि दोनों टेक्निकल इंडिकेटर धीरे धीरे करके बुलिश होते जा रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों खरीदारी का एक अच्छा मौका है। आइए दोस्तों, अब हम देख लेते हैं इस शेयर में मैं कब एंट्री लूँगा। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर ये शेयर अपना रेसिस्टेंस ब्रेक करता है, अगर ये शेयर अपने रेसिस्टेंस का ब्रेकआउट दे देता है, मतलब अगर ये शेयर 3100 लेवल के ऊपर जाता है तो मैं इस शेयर में एंट्री ले लूँगा। उसके बाद दोस्तों इस शेयर में जो मेरा सबसे पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा 3250 रुपीज़ का लेवल, मतलब ये वाला लेवल। दोस्तों अगर ये शेयर इस लेवल के ऊपर जाता है तो उसके बाद ये शेयर हमें 3560 रुपीज़ तक के टारगेट्स शॉर्ट टर्म में अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। पर अगर ये शेयर इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट नहीं देता तो इस शेयर में गिरावट आ जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप इस शेयर को 3100 के नज़दीक पे ख़रीद सकते हो। उसके बाद जैसे कि मैंने आपको कहा कि 3250 का पहला टारगेट रख सकते हो और दूसरा टारगेट रहेगा थ्री थाउजेंड सिक्स, Three thousand five hundred and sixty rupees का। और दोस्तों अगर आपको इस शेयर में स्टॉप लॉस लगाना है तो आप क्या करो, इसको बाय करो थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड पे और आप अपना स्टॉप लॉस लगाओ थ्री थाउजेंड एट्टी रुपीज़ का। और जैसे जैसे इस शेयर का प्राइस आगे बढ़ता है तो आप अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाओ, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाओ। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यह वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।